हेलो फ्रेंड्स, Suniti Designs में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बचे हुए कपड़े से जूती बनाने का तरीका बताएँगे। तो ये हमने दो पीस तैयार किए हैं बचे हुए कपड़े से। इसमें हमने फॉर्म फॉर्म डाल रखी है अंदर से। इसकी चौड़ाई रखेंगे दस इंच, लंबाई भी दस दस बाई दस के दो पीस तैयार किए हैं। तो इसकी लंबाई भी दस इंच है। इसको हम फोल्ड कर लेंगे। बंद वाली साइड से हमने पाँच इंच लिया है, एक इंच गहराई ली है अंदर से। इस तरह से यहाँ से भी एक इंच लिया है। इसको यहाँ से सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे और यहाँ पे हल्का सा राउंड राउंड शेप दे देंगे। इसको कट कर लेंगे इस तरह से। एक तिरछी पट्टी लेंगे। ये हमने एक तिरछी पट्टी ली है। इसकी चौड़ाई है पौने दो इंच की। इस तरह से हम पिन पिन लगा लेंगे। यहाँ पे हमें पट्टी को खींचना नहीं है, इसके बराबर करते हुए सिलाई लगानी है। इसके चारों तरफ हम सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेंगे। तो इसको हमने सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद इसको फोल्ड करते हुए, अच्छी तरह से फोल्ड करते हुए इसके चारों तरफ से सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। तो सिलाई हमने लगा ली है। अब हम इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे। यहाँ से पौने दो इंच के करीब हम इस यहाँ पे शेप दे देंगे। यहाँ से हम शेप दे देंगे इस तरह से। यहाँ से भी हम राउंड, हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। यहाँ से भी, यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ से सिलाई लगा के कट कर लेंगे। तो हमने सिलाई लगा के कट कर लिया है। अब हम इसको सीधा करेंगे। सीधा करने के बाद हमारी बहुत प्यारी सी जूती बनके रेडी हो, हो चुकी है। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ बनी है।
अब हम इसको पहन के भी दिखाएँगे। तो देखिए हमारे पैर में कितनी अच्छे से फिट आई हुई है। बहुत ही गर्म है ये पहनने में। ये हमारी दोनों जूती बन के रेडी हो चुकी हैं। देखिए कितने अच्छे से बनी है। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा।